Hello students, good morning, welcome to butterfly school again, book 1, general science, unit 1, chapter 1, plants around us बच्चों मैंने पिछले वीडियो में आपको ये चैप्टर के बारे में पूरा समझाया था चलिए अब वर्क सीट आपको होमवर्क में दी थी, उसका सोल्योशन लेते हैं पैंसिल और इरेसर दोगों ने लीजिये और फ्लीज, फ्लीज फ्लीज ठुड़ा जलदी किजियेगा बच्चों यहां पर हमको क्लू बउक्स में दिया गया है तो टीज, यहां पर देखते जाएं 2. Dash need support to climb Climbers need support to climb Climbers पे 2 कीजिये 3. Dash protect the plants from the animals Thorn 4. Most plants have dash Most plants have leaves 4. हो गया बच्चो Question number 2 Write the names of any 3 trees First, Bunyan trees Second, Neem tree Third, Mango tree Question number 3 Teeth write word printed in bold First, the Bunyan bean is a tree तो Bunyan, Bunyan के निचे write करेंगे Okay Second one is The rose oblique lotus plant has thorn Rose के निचे write करेंगे देखिये Okay Third one is The grapevine is a tree Oblique climber तो grapevine क्या है? Climber है, वो tree नहीं है Okay तो climber के निचे write करेंगे Fourth one is The coconut oblique neem tree has branches तो branch किसको होती है? Neem trees को Okay तो neem के निचे write किजिए Now Let's have fun में देखिये बच्चो Name the type of plants आपको picture देखके नीचे नाम लिखना है तो बच्चो ये देखे, ये tree है तो T-R-E लिखिये ये shrub है, छोटा plant है तो S-H-R-U-B लिखिये ये देखिये, ये इससे भी छोटा plant है, herb है तो H-E-R-B हर लिखिये ये climber है तो C-L-I-M-B-R लिखिये ओके बच्चो Now complete the puzzle with the different type of plants around us तो यहाँ पे puzzle को क्या करना है? complete करना है S-H दिया गया है यहाँ पे H-E-R-B E-R लिखिये हर्ब हो जाएगा यहाँ पे S-H लिखा हुआ है R-U-B लिखिये श्रॉब हो जाएगा फिर क्या? यहाँ पे climber लिखिये C दिया गया है L-I-M-B-E-R climber यहाँ पे tree T दिया गया है R-E-E लिखिये यहाँ पे creeper C दिया गया है R-E-E-P-E-R तो यहाँ पे हमारा chapter complete हो गया है बच्चो चलिए CW ले लिजिए चलिए बच्चो 4 लाइन माली CW साथ में रखिये गया थोड़ा जल्दी कीजिएगा बच्चो Unit 1 Plant Life में Chapter 1 है Unit 1 में बच्चो हुमारे 2 या 2 या 3 चैप्टर आएंगे बच्चो First Chapter Plants Around Us Hardwood लेक लिजिए First Different Second Plant Third Around Four Colorful Five Strong Six Branch Seven Shrub Eight Herb Nine Climber Ten Creeper Eleven Thorn ओके बच्चो बच्चो वार्क सीट पे चलते हैं जो मैंने टैक्स बुक में करवाया वही का वही आपको इसमें भी फिल करना है अच्चे इंड रेटिंग कीजिएगा अगर पीचर रह जाते हैं तो not to worry वीडियो पॉस कीजिए लिख लीजिए फिर से प्ले कीजिए ओके बच्चो पैच्चन नमबर वान चूस दे राइट वार्क्स और फिल इंड ब्लैंस जो मैंने बुक में से कराया उसमें से यह आपको लिखना है फिर्स देश और बिख ब्लैंस तो क्या आएगा ट्रीज ओके सेकंड वन इस देश निए सपोर्ट तो क्लाइब लॉपर्स ओके थर्ड वन इस देश प्लांस प्रोटेक्टिए प्लांस कौन प्रोटेक्ट रता है थोर्न ट-H-O-R-N-S ओके नव फूर्थ वन इस मोस्ट प्लांस हैव लीव L-E-A-V-E-A-S नव तर्न यो पेज़ हाँ प्रोटेक्ट नमबर तू राइट था नेम्स अप एन त्रीज बच्चों पहले क्या लिखेंगे B-A-N-Y-A-N-T-Double-R-E बनियान ट्री सेकंड वन इस नीम्स ट्री M-E-E-M-T-R-E, third one is M-A-N-G-O-T-R-E, okay question number three, take the right world, first one is the bunyan oblique beak is a tree, अभी हमने करा बच्चो तो बनियान क्या है, tree है, bean tree नहीं है, तो बनियान के नीचे right कीजिए, okay, second one is the rose oblique lotus plant has thorn, thorn किसको होते हैं, काटे किसको होते हैं, rose plant को, तो rose के नीचे right कीजिए, okay, third one is the grapevine is a tree, और clamber, grapevine clamber है बच्चो ट्री नहीं है, तो grapevine के नीचे right कीजिए, okay, fourth one is the coconut oblique neem tree has branches, branches कितको होते हैं, neem को होते हैं, okay, coconut को branches नहीं होती, तो बच्चो यहां पर हमारा chapter complete होता है, next video में chapter 2 स्टार्ट करेंगे, thank you,